हेलो डियर, वेलकम, आपका स्वागत है pharma by Ravindra YouTube channel पे। दोस्तों आ, मैं फिर से आपके लिए लेके आया हूँ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपकी Sepoy pharma की preparation में आपकी काफ़ी हेल्प करेंगे और हो सकता है इनमें से कई क्वेश्चंस आपको एज इट इज़ ऐसे के ऐसे आपको Sepoy pharma के पेपर में देखने को मिले, तो इन क्वेश्चंस को आप बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। अगर आपको ये याद करने में दिक्कत होती है तो इनको आप राइट डाउन कर लीजिएगा दोस्तों, लेकिन आप इन क्वेश्चंस को आप बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैंने चुन चुन के क्वेश्चंस बनाए हैं दोस्तों, इसमें मेरी बहुत मेहनत लगी हुई है। तो आप इन क्वेश्चंस को बिल्कुल भी आप ऐसे मत लेना कि आएंगे नहीं आएंगे कुछ पता नहीं है, इनमें से डेफिनेटली बहुत से क्वेश्चंस आपको पेपर में देखने को मिलेंगे, तो आप अच्छे से इन पे फोकस करके मेरे साथ में स्टडी करें। तो आइए दोस्तों चलते हैं अपन फर्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following drug is an example of a proton pump inhibitor? तो इसका फर्स्ट ऑप्शन है aspirin, second ibuprofen, third omeprazole, fourth है एसिटोएमिनोफेन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ओमिप्राजोल। ओमिप्राजोल अपना पीपीआई कैटेगरी में आता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ओमिप्राजोल। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। The process by which a drug is absorbed, distribute, metabolised और eliminated by the body is known as. दोस्तों ये अपना pharmacology का क्वेश्चन है जिसमें अपने absorption, distribution, metabolism and elimination को अपन किस टर्म में आ, किस टर्म का यूज लेके अपन उसको परिभाषित करते हैं। तो इसका अपना फर्स्ट ऑप्शन है फार्माकोकाइनेटिक, सेकंड है फार्माकोडायनेमिक, थर्ड है फार्माकोजेनेटिक्स, फोर्थ है फार्मास्यूटिक्स। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा फार्माकोकाइनेटिक्स। दोस्तों जो काइनेटिक्स होता है उसमें अपन ड्रग के मूवमेंट के बारे में पढ़ते हैं कि बॉडी पे ड्रग कैसे एक्ट करती है। इसमें अपन एडीएमई यानी absorption, distribution, metabolism and excretion या एलिमिनेशन के बारे में स्टडी करते हैं। और जो अपना डायनेमिक होता है उसमें how to drug act on the body उसके बारे में स्टडी करते हैं। उसके अंदर अपना मैकेनिज्म ऑफ एक्शन इंक्लूड होता है, फार्माकोलॉजिकल एक्शन और एडवर्स इफेक्ट्स जो अपन जिसमें पढ़ते हैं उसको अपन फार्माकोडायनेमिक कहते हैं। और फार्माकोजेनेटिक्स इसमें अपन जेनेटिक्स के बारे में स्टडी करते हैं और फार्मास्यूटिक्स आपको पता है टेबलेट कैप्सूल के बारे में स्टडी करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अपन। Which of the following is not a type of insulin use to treat diabetes.
तो इसमें regular insulin, lispro insulin, metformin and N H P H insulin. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों metformin. Which of the following antibiotics is commonly use to treat urinary tract infection? इनमें से कौन सी ऐसी ड्रग है जो कॉमनली यूज में ली जाती है यूटीआई के रूप में? तो इसका penicillin, ciprofloxacin, azithromycin and doxycycline. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अपना सिप्रोफ्लोक्सासिन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं दोस्तों, which drug class is commonly use to treat hypertension? तो इसका फर्स्ट ऑप्शन है beta blocker, second antihistamine, third है एंटी डिप्रेसेंट, फोर्थ है एंटासिड। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अपना बीटा ब्लॉकर्स। जो बीटा ब्लॉकर्स होते हैं वो हाइपरटेंशन में कॉमनली तरीके से यूज़ में लिया जाता है, इनमें प्रोप्रानोलोल का बहुत ही ज़्यादा उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं अपन, what is the mechanism of action of statin drugs? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों inhibit H M G CoA reductase. Next question की बात कर लेते हैं दोस्तों, which of the following medication is commonly used to treat allergic reaction? तो इसका प्रेडनिसोन है, डाइफिनहाइड्रामीन है, मेट-, मेटोप्रोलोल है और लिसिनोप्रिल है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों डाइफिनहाइड्रामीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं दोस्तों, warfarin act as a anticoagulant by. तो इसमें inhibit platelet aggregation, inhibit vitamin K epoxide reductase, inhibit COX, inhibit ACE. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इनहिबिट विटामिन के। वारफेरिन जो है इसको शॉर्टली तरीके से याद रखना कि ये विटामिन के के ऊपर काम में करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, which of the following medication is commonly use to treat GERD यानी गैस्ट्रो इसोफेजल रिफ्लेक्स डिजीज। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों रेनिटिडिन। रेनिटिन, रेनिटिडिन, फिमोटिडिन, सिमेंटिडिन ये अपने एच टू कैटेगरी की ड्रग्स होती है जो कि अपने, अ, एसिड के सीक्रेशन को रिड्यूस करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, what is the mechanism of action of benzodiazepine. इसका फर्स्ट ऑप्शन है इनहिबिट गाबा रीअपटेक, सेकंड है ब्लॉक एसिटाइलकोलिन रिसेप्टर, थर्ड है इंक्रीज सेरोटोनिन लेवल, फोर्थ है इनहेंस गाबा न्यूरोट्रांसमिशन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा enhance GABA neurologic neurotransmitter. Next question की बात, the therapeutic effect of a drug is best defined as a. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों the desired on intended effect of a drug, उसको अपन थेराप्यूटिक इफेक्ट के रूप में परिभाषित करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a common side effect of angiotensin converting enzyme inhibitor. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हाइपरटेंशन। जो कप है, हाइपरकैलेमिया है, एंजियोडिमा है, ये इसके कॉमन साइड इफेक्ट है, लेकिन हाइपरटेंशन इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, बल्कि ये हाइपरटेंशन को ये ट्रीट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, a patient with type two diabetes mellitus is prescribe metformin Which of the following is primarily mechanism of action of metformin. दोस्तों मेटफॉर्मिन जिसके बारे में मैंने बताया है बहुत ही इंपॉर्टेंट ड्रग है और ये टाइप टू डायबिटीज़ में यूज़ में लेते हैं, तो इसका जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है वो आप याद कर लीजिएगा। Increase insulin sensitivity in peripheral tissue, ये सेंसिटिविटी को इंक्रीज कर देते हैं अपने पेरिफेरल टिश्यू में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, which of the following drug classes is commonly use to treat depression. तो इसमें कौन सी ऐसी क्लास है जो डिप्रेशन को ट्रीट करने में यूज़ में ली जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों एस एस आर आई, यानी कि सेलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर, जो इसमें कॉमनली यूज़ में ली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। A patient with a peptic ulcer is prescribed proton pump inhibitor, which of the following is the primary mechanism of action of PPI. तो पीपीआई के अपन पहले भी बात कर चुके हैं, इसका क्या अपना मैकेनिज्म होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डिक्रीज गैस्ट्रिक एसिड सीक्रेशन। ये अपने गैस्ट्रिक एसिड में सीक्रेशन को कम करते हैं और रिलीफ प्रोड्यूस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following medication is commonly use as a bronchodilator in the treatment of asthma and chronic obstructive pulmonary disease. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एल्ब्यूट्रॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। What is the primary mechanism of action of statin drug in the treatment of hypercholesteremia? Inhibition of H M G CoA reductase. दोस्तों ये क्वेश्चन आपको कई बार मैंने प्रीवियस वीडियोस में भी करा रखे हैं, तो ये रिपीटेड क्वेश्चन भी है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इनको बिल्कुल मिस मत कीजिएगा और इनको बिल्कुल याद करके जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following antibiotic is not a member of the penicillin class. तो इनमें कौन सी पेनिसिलिन क्लास का मेंबर नहीं है? तो सिफेलेक्सिन है। तो एक यूनिक क्वेश्चन है, the Beers criteria is a tool use to. तो इसका राइट आंसर है दोस्तों assess the risk of drug interaction in older adults. ये थोड़ा यूनिक क्वेश्चन है तो इसको भी देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following is not a primary source of plant derived drugs. तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अपना मिनरल्स। दोस्तों ये क्वेश्चंस मैंने सारी सब्जेक्ट को कंपाइल करके बनाए हैं, आपको सारे क्वेश्चंस जो sepoy pharma का क्वेश्चन है, पेपर जो आने वाला है उस पेपर का आपको अनुभूति होगी या उस पेपर का फील आएगा इस पेपर को देखते हुए, तो आप इन क्वेश्चंस को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। तो राइट नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। What is the term use to describe the study of drug obtain from natural source particularly plants. तो जो प्लांट की स्टडी है उसको अपन क्या बोलते हैं? उसको फार्माकोग्नोसी बोलते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा pharmacognosy. Which of the following is a class of secondary metabolite produced by plant that often have pharmacological property. अपना सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स इसमें क्या है? तो आपको सबको पता है एल्केलॉइड्स, ग्लाइकोसाइड जो होते हैं वो अपना सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स होते हैं। तो राइट आंसर अपना एल्केलॉइड्स हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following plant part is commonly use to herbal medicine for its sedative property. तो इसमें राइट आंसर दोस्तों जो सीडेटिव प्रॉपर्टी होती है वो फ्लावर्स की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। Which of the following technique is commonly use to identify And an and authenticate medical plant based on their morphological characteristic. तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका मैक्रोस्कोपिकल इवेल्युएशंस। ये एक इवेल्युएशन से क्वेश्चन था जो कि एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which of the following is not a characteristic features of alkaloid. कौन सा इसमें कैरेक्टर है जो एक एल्केलॉइड में नहीं होना चाहिए? They are exclusively found in plant, और बाकी जो है वो एल्केलॉइड्स के एक कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। Which of the following alkaloid is derived from opium and commonly used as an analgesic and antitussive medication? तो इसमें आ, कौन सा एक ऐसे एनाल्जेसिक है जो ओपियम से प्राप्त होता है? तो इसमें ओपियम से प्राप्त होने वाला मॉर्फिन है अपना, तो इसका राइट आंसर मॉर्फिन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Theobroma found in cocoa beans belong to which class of alkaloid? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जेंथिन एल्केलॉइड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following alkaloid is commonly found in coffee beans and act as central nervous system stimulant? तो ये बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। कॉफ़ी में कैफीन होता है, सबको मालूम है, तो इसका राइट आंसर कैफीन हो जाएगा। Which alkaloid is primarily responsible for the psychotic activity of the plant known as magic mushroom और साइक्लोबिन मशरूम? तो इसका आंसर आपको क्वेश्चन में दे रखा है साइक्लोबिन। तो इसका following is not a major class of biomolecule. कौन सा मेजर क्लास नहीं है इसमें? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which enzyme is responsible for the conversion of glucose to glucose six phosphate in glycolysis? ये भी एक अपना ग्लूकोज का जो ग्लाइकोलाइसिस साइकिल है उससे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा हेक्सोकाइनिन। तो the following is a primary energy currency of cells. तो इसका एटीपी हो जाएगा adenosine triphosphate. Which of the following amino acid is exclusively ketogenic? तो इसका आंसर हो जाएगा leucine. Which of the following lipoprotein is responsible for transporting cholesterol from peripheral tissue back to the liver? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों एच डी एल यानी high density lipoprotein. Which of the following is not a function of the skeleton system? कौन सा फंक्शन नहीं है? ये regulation of blood glucose level का नहीं करता है। Which of the following is primary function of RBC? RBC का क्या प्राइमरी फंक्शन है? ये ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट का होता है। Which organ is responsible for producing bile while aids in the digestive and absorption of fat? तो इसका लीवर हो जाता है अपना प्रोड्यूसिंग ऑफ बाइल का। Which of the following is not a function of the respiratory system का क्या फंक्शन नहीं होता है? प्रोडक्शन ऑफ हार्मोन। हार्मोन का प्रोडक्शन कहाँ से करेगा भाई रेस्पिरेटरी सिस्टम? और ये नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Which hormone is primary responsible for regulation blood glucose level by promoting glucose uptake into cell and glycolysis synthesis in the liver? तो इसका इंसुलिन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which what is the primary purpose of drug inventory management in a pharmacy setting?
तो इसका हो जाएगा to ensure medication are available when needed. Next question पे बात चलते हैं। Which of the following inventory management method involves ordering a fixed quantity of medication whenever the stock reaches a predetermined recorded point? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा minimum maximum inventory system. Last question है अपना ये इसका मैनेजमेंट का। Which of the following document is use to track the movement of controlled substance in a pharmacy? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कंट्रोल सबस्टेंस इन्वेंट्री लॉग। कुछ अपन जीके के क्वेश्चंस की बात कर लेते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Who is the current prime minister of India? इसका इसका आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी। दोस्त current president of United State, तो इसका राइट आंसर है Joe Biden. Won the 2022 FIFA men's world cup, इसका है Argentina. What is the capital of Australia? Canberra. Right answer है Canberra. Which country recently become the first first to achieve net zero carbon emission? इसका हो जाएगा China. Next question, who is the current secretary general of the United Nation? इसका होगा हो जाएगा एंटोनियो गुटेरिस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। What is the currency of Japan? कही है yen. Who was awarded the Ballon d'Or for the best football player in 2023? इसका राइट आंसर है Lionel Messi. What does the term C O A S stand for in the Indian Army? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि chief of army staff. Next question है what is the meaning of the term para S F in the Indian army context? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको देना है कि इसका पैरा एस एफ का फुल फॉर्म क्या होता है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आर्मी के लिए, तो आप पर दीजिएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँ और ये अप-, अपनी तैयारी को बिल्कुल, अ, सही दिशा में लेके जाएँ दोस्तों। और जो मैं कंटेंट डाल रहा हूँ उसको आप बिल्कुल रट के जाना, बिल्कुल मेहनत करके जाना। अगर आप इतना भी कंटेंट करके जाते हो तो आप क्वालिफाई कैटेगरी में आ जाओगे दोस्तों। तो इसी के साथ में दोस्तों बने रहें रविंद्र शर्मा के साथ में। जय हिंद, जय भारत।